दोस्तों, yes bank की बात करें तो फ्राइडे को स्टॉक ने एक बहुत ज़बरदस्त तेज़ी बताई। पिछले कई दिनों के रिकॉर्ड तोड़े, 11% की तेज़ी इंट्राडे में देखने को मिली और स्टॉक 27 को क्रॉस कर गया। अब आप ये देख सकते हो इतनी जो बड़ी तेज़ी बनी इसके पीछे कुछ बड़े रीज़न हैं जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। वैसे तो ये बात मैंने आपको लगातार बोली है कि yes bank का स्टॉक दौड़ेगा ज़रूर। काफ़ी लोग हैं जो बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके थे और उसके पीछे वजह भी है, बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस लगातार निगेटिव कमेंट कर रहे थे, उनके हिसाब से स्टॉक कभी नहीं दौड़ सकता। और अब आप देख सकते हो कि स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया है, क्योंकि मैंने जितने आपको स्टॉक बताए होंगे, चाहे सुजलॉन एनर्जी हो या फिर रिलायंस पावर हो या फिर आप देख सकते हो कि टाटा मोटर्स हो, आरवीएनएल हो, आईआरएफसी हो, सबने कमाल किया है। कोई स्टॉक बाकी नहीं था, या फिर रह गया था yes bank बाकी, तो इसने भी अब दौड़ना शुरू किया और ये दौड़ अभी आने वाले समय कुछ नए कीर्तिमान स्थापित कर सकती है। तो यहाँ पे आगे की क्या संभावना उसको समझेंगे और क्या इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए, बड़े फंड हाउस का रुझान क्या है स्टॉक को लेकर। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले yes bank के कारोबार की बात कर ले तो 26.63 पर क्लोजिंग थी, 11.14% की ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली और इंट्राडे में 27.05 का हाई भी बन गया। तो जो स्टॉक तेईस रुपये के आसपास था वो 27 को टच किया और एक दिन में बहुत शानदार और ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। यहाँ पे सबसे जो बड़ी बात है कि यह तेज़ी आगे भी जारी रह सकती है, लेकिन इसके बीच में जो एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, आरबीआई की तरफ से yes bank के ऊपर पेनल्टी लगाई गई है। ये टेन थाउजेंड रुपीज़ की पेनल्टी लगाई गई है। तो यह आरबीआई की तरफ से सेवा में कमी की वजह से उनके ऊपर पेनल्टी लगाई क्योंकि उनकी ब्रांच के अंदर कुछ कमी रही है। जो आरबीआई की गाइडलाइन है, जो नियम है, उसके तहत वहाँ पे काम नहीं हो रहा था और उसके तहत यहाँ पे ये पेनल्टी बहुत कम है, लेकिन पेनल्टी पेनल्टी होते चाहे वो हंड्रेड रुपीज़ की हो, उससे ये लगता है कि अभी भी कामकाज में कमी रह गई है। yes bank को अभी बहुत आगे जाना है। अगर इस तरह से अगर पेनल्टी लगेगी तो उससे एक बात है कि जो इन्वेस्टर उनका भरोसा थोड़ा कम होता है और इसीलिए yes bank को और भी बहुत सारे स्टेप उठाने पड़ेंगे। अपने एम्प्लॉयज़ को बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल तरीके से ट्रेन करना होगा ताकि ऐसे में आने वाले समय वो कोई मिस्टेक ना करे जिससे फिर से आरबीआई की तरफ से उनके ऊपर कोई सख्त कदम उठाया जाए। यह एक नॉर्मल पेनल्टी के तहत उनको ये वार्निंग है एक तरह से कि आने वाले समय में आपको कॉरपोरेट गवर्नेंस के मामले में हर तरह के पहलू में आपको मजबूती के साथ आगे बढ़ना होगा, क्योंकि yes bank ने फिर से नई शुरुआत की है 2020 के बाद में और उनसे अपेक्षा बहुत ज़्यादा है।
वैसे इस पेनल्टी से जो ऑपरेशनल एक्टिविटीज है yes bank की, उस पर कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि अमाउंट बहुत कम है। अब यहाँ पे देखो कि जो फ्राइडे को तेरह परसेंट के आसपास की जो तेज़ी बनी इंट्राडे में, उसका फ़ायदा ये रहा कि जो 83.41 थाउजेंड करोड़ तक पहुँच गया है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी ने जून क्वार्टर के लिए अपने बिजनेस के अपडेट जारी कर दिए, जो काफ़ी ज़बरदस्त है, जो इशारा करे कि जून क्वार्टर बहुत ही अच्छा रह सकता है। यहाँ पे लोन और एडवांसेज है उसमें 15 परसेंट की वृद्धि देखने को मिल रही है, जो देख सकते हो पिछले साल 2.29 लाख करोड़ के आसपास था, इस समय वो है जो 2 लाख करोड़ के आसपास था पिछले साल। तो देख सकते हो कि लोन और एडवांसेज में ज़बरदस्त वृद्धि हुई है। इसके अलावा अगर देखें तो डिपॉजिट में भी 21 परसेंट की शानदार वृद्धि देखने को मिली है, जो 2.64 लाख करोड़ के आसपास रहा है। इसके अलावा जो क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो है वो ईयर ऑन बेसिस पे घट के 86.4 परसेंट के आसपास है। पिछले साल ये 91.3 परसेंट के आसपास था। बैंक का लिक्विडिटी कवरेज रेशियो है वो 137.8 करोड़ तक पहुंच गया है। अब यहाँ पे कंपनी 20 जुलाई को अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर करेगी और इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है। तो ये ट्रेडिंग विंडो 48 आवर्स के बाद में नॉर्मल ट्रेडिंग शुरू होती है। इसका मतलब ये है कि 22 जुलाई से ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए। जो बैंक से संबंधित लोग हैं वो अपनी ट्रेडिंग कर पाएंगे। और अभी तक ये देख सकते हो कि इस बार बेहतर रिजल्ट की पूरी उम्मीद है। पिछले जितने रिजल्ट देखे वो काफ़ी शानदार है, लगातार हर रिजल्ट के अंदर कंपनी बेहतर प्रदर्शन कर रही है, तो इस बार भी अच्छे रिजल्ट की हम अपेक्षा कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि yes bank की एसेट क्वालिटी में बहुत ज़बरदस्त सुधार हुआ है, एन पी ए वन परसेंट से भी नीचे आया है और यही बात है कि इसका असर देखने को मिलेगा। और ऐसे में जो मार्केट एक्सपर्ट है वो इस स्टॉक को होल्ड करने की सलाह दे रहे। तो देख सकते हो कि अलग-अलग ब्रोकरेज हाउस जो पहले लगातार सेल के रेटिंग देता है, उसमें कुछ ब्रोकरेज हाउस है जो स्टॉक को लेकर बुलिश हुए और उन्होंने खरीदारी की सलाह दी है और आने वाले इसमें टारगेट 32 को टच कर सकता है जो इसकी पुरानी हाई थी। तो यहाँ पे क्वार्टर वन रिजल्ट को लेकर देख सकते हो कि मनीष चौधरी जो हेड है स्टॉक बॉक्स के, उनका कहना है कि क्वार्टर वन का जो रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतर रह सकता है। कंपनी लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रही है, प्रॉफिटेबिलिटी लगातार बढ़ रही है। ऐसे में आने वाले समय ये जो बिजनेस है ये इसके दम पे ये स्टॉक कमाल कर सकता है। सबसे जो बड़ी बात है yes bank का जो एम एस एम और कॉर्पोरेट लोन बुक है उसमें भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। बैंक लगातार अपनी एसेट क्वालिटी को इम्प्रूव कर रहा है, क्रेडिट कॉस्ट रेशियो है उसमें भी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है, तो एक अच्छी संभावना बन रही है। दूसरी तरफ देखें तो सेबी रजिस्टर्ड वीएलए अंबाला का कहना है कि क्वार्टर वन का रिजल्ट कंपनी का बेहतर रह सकता है और इस क्वार्टर वन के बाद एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है।
जिस तरह से कंपनी ने अपने जो आंकड़े जारी किए वो बहुत ही बेहतर है, जिससे कह सकते हैं इस बार रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। वैसे वी एल ए अम्बाला ने यहाँ पे देखो कि 25.40 का टारगेट दिया था और जो सेकंड टारगेट है वो 32 के आसपास है। तो पहला टारगेट हिट हो चुका है, बत्तीस रुपये तक आने जाने की संभावना बन रही है। स्टॉप लॉस तेईस रुपये का लगा के इसमें आपको खरीदारी करनी है। सबसे जो बड़ी बात है कि यहाँ पे एसबीआई का एक काफ़ी भारी निवेश है। एसबीआई ही इसमें एक तरह से प्रमोटर के रूप में है, अभी उन्होंने अपनी स्टेक ट्रिम नहीं की है। इसके अलावा एलआईसी का भारी भरकम निवेश है। इसके अलावा एक्सिस bank, आईसीआईसीआई bank और एचडीएफसी bank ने भी निवेश किया हुआ है। ये सारे निवेशक है जब 2020 में दस रुपये की शेयर प्राइस पे उनको शेयर जारी किए गए थे, आरबीआई की तरफ से ये उनको मौका दिया गया था और आप देख सकते हो अभी भी वो बने हुए हैं। और इसके पीछे वजह की बिजनेस देख के उनको कॉन्फिडेंस है कि एक आने वाले समय yes bank कमाल कर सकता है। ऑलरेडी मई महीने में ही देख सकते हो कि म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे जम के खरीदारी शुरू कर दी थी। देख सकते हो कि मई 2024 में 25 म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे जम के खरीदारी की है, अपना निवेश बढ़ाया है। सिर्फ 5 म्यूचुअल फंड थे जिन्होंने अपनी होल्डिंग बेची है। तो ये आंकड़े पहले ही हमारे सामने आ चुके थे मई महीने से, जब म्यूचुअल फंड जम के खरीदारी कर रहे थे और मैंने बात आपको ये लगातार बोली है। अब कुछ डील हुई है, उन डील की तरफ चलते हैं। तो सुबह बारह बजकर चौवालीस मिनट पर twenty four point seven one की प्राइस है twenty nine lakh ninety thousand share की बम्पर खरीदारी हुई। फिर बारह बजकर छियालीस मिनट पर ट्वेंटी फोर पॉइंट एट नाइन की प्राइस है twenty one lakh fifty two thousand share की ज़बरदस्त खरीदारी और हुई। तो एक बजकर बाईस मिनट पर ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर नाइन की प्राइस से twenty nine lakh thirty one thousand share की एक प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर एक बजकर इकतीस मिनट पर ट्वेंटी फाइव पॉइंट एट टू की प्राइस से twenty five lakh eighty three thousand share की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो उसके बाद दो बजे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट जीरो नाइन की प्राइस से twenty four lakh twenty thousand share की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। तो फिर दो बजकर उन्नीस मिनट पर ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर एट की प्राइस से seventy nine lakh sixty seven thousand share की बम्पर खरीदारी हुई। यानी क्लियरली आप देख सकते हो कि बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे जम के खरीदारी शुरू कर दी है और ये इशारा है कि स्टॉक आने वाले समय कमाल कर सकता है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि खरीदारी करें, आने वाले समय yes bank आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.